Carbon and its compound. First है कि बॉन्डिंग इन कार्बन, जो कार्बन में कार्बन मिलते हैं वो उनमें बीच बनता है COVALENT Bond. COVALENT Bond का मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन किसमें होती है, शेयरिंग्स, मतलब इसमें प्रॉपर लेना और देना नहीं होता है, शेयरिंग होती है। शेयरिंग का मतलब ये है कि तब जिसे जरूरत पड़ेगी वो यूज़ कर लेगा। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स, पहला हाइड्रोजन, दूसरा helium, lithium, beryllium, boron and carbon. तो कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स। तो इसका then what would be the distribution of electron in various cell of carbon. तो कार्बन का जो इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, देखो इलेक्ट्रॉन है छः, एटॉमिक नंबर सिक्स है तो इलेक्ट्रॉन भी सिक्स है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन अगर सिक्स है तो पहली सेल में दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, उसके सेल हो गए के, दूसरी सेल है एल एम एन, इस तरह से। तो पहली सेल में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं मैक्सिमम, दूसरी में आठ आठ अट्ठारह अट्ठारह इस तरह से रहते हैं। तो पहली सेल के लिए दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो छः में से दो गए बचे चार, तो एल सेल में पहुँचे चार इलेक्ट्रॉन, मतलब आउटर सेल हो गई उसकी, उसमें हो गई चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो कार्बन जो कार्बन है उसका सिंबल है सी, एटॉमिक नंबर सिक्स है, तो दो और चार का अरेंजमेंट हो गया। तो जो आउटर सेल में इलेक्ट्रॉन है वो चार है, तो उन्हें कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन, क्योंकि जो आउटर सेल में इलेक्ट्रॉन है उन्हें कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और इस सेल को फुल करने के लिए चाहिए आठ इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन पर होता है स्टेबल। तो carbon has four electron in its outermost shell, जो बाहर के सेल है कार्बन की उसमें चार इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। It needs to gain और लूज फोर इलेक्ट्रॉन, या तो ये चार इलेक्ट्रॉन को छोड़ दे या किसी से चार इलेक्ट्रॉन ले ले, जैसे नोबल गैस का वो कन्फिग्रेशन अचीव करना है, मतलब स्टेबल स्टेट। स्टेबल ये है कि पहली सेल स्टेबल है, फुल है, और दूसरी सेल में चाहिए फुल करने के लिए आठ, तो ये, ये या तो दो पे ही रह जाए या आठ करें, ठीक है। ये, ये वो काम हो सकता है नेक्स्ट। तो ये या तो गेन कर ले चार इलेक्ट्रॉन या चार इलेक्ट्रॉन लूज कर ले, जब बैठेगा सेटल आराम से। If it were to gain और lose electron it could gain four electron. अगर इसने चार इलेक्ट्रॉन ले ली किसी से तो ये बन जाएगा एनायन, मतलब लेने वाला होता है, लेने वाले के ऊपर होता है माइनस साइन। अगर चार इलेक्ट्रॉन लेगा तो माइनस फोर इसके ऊपर आ जाएगा, माइनस तो एनायन मतलब लेने वाला इसमें नेगेटिव होता है, एनायन होगा। और but it would be difficult for the nucleus with six proton to hold on to six ten electron. देखो जिसका जितना एटॉमिक नंबर है उतने इलेक्ट्रॉन है, और जितने इलेक्ट्रॉन उतने ही प्रोटॉन है। इसमें छः इलेक्ट्रॉन है, मतलब छः प्रोटॉन है, तो छः इलेक्ट्रॉन में से अगर ये चार इलेक्ट्रॉन ले लेगा दूसरे के तो इसके इलेक्ट्रॉन तो हो गए दस, और प्रोटॉन बचे छः के छः, क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो ये, ये, ये से ना ये हैंडल नहीं कर पाएगा।
तो it would be difficult for the nucleus, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर है प्रोटॉन है न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन न्यूट्रल है, तो प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर और इलेक्ट्रॉन बाहर होते हैं। तो प्रोटॉन तो इसके पास छः ही हैं, अगर इसने चार इलेक्ट्रॉन किसी और के ले लिए तो इसके पास इलेक्ट्रॉन तो दस हो जाएंगे टोटल, तो ये इसे नहीं हैंडल पर कर पाएगा। It would be difficult for the nucleus with six proton, nucleus के पास सिक्स प्रोटॉन है, टू होल्ड करना टेन इलेक्ट्रॉन्स को। नेक्स्ट केस क्या हो सकता है, it could lose four electron. देखो एक तो लेने वाला केस उसमें एनायन बन गया, ठीक है। अगर दूसरा केस ये हो सकता है कि वो चार इलेक्ट्रॉन छोड़ दे, स्टेबल से होना है। अगर इसने चार इलेक्ट्रॉन छोड़ दिए तो सी फोर प्लस आया कैटायन बन जाएगा, प्लस मतलब कैटायन, माइनस मतलब anion. But it would require a large amount of energy to remove four electron. इसे चार इलेक्ट्रॉन छोड़ने के लिए भी एनर्जी चाहिए। Leaving behind a carbon cation with six proton, six proton अंदर हैं, वो कैसे जाने देंगे चार इलेक्ट्रॉन को, तो उसके लिए भी ज़्यादा एनर्जी चाहिए। तो दोनों ही केस हमने देख लिए क्या क्या उसका हो सकता है, मतलब प्रॉपर लेना और प्रॉपर देना इसके साथ नहीं हो सकता। अगर ये प्रॉपर लेना और देना नहीं होगा तो होगा क्या, फिर होगी शेयरिंग, क्योंकि वही इसके लिए ठीक है, मतलब प्रॉपर एकदम चार इलेक्ट्रॉन ना तो ये छोड़ सकता है और ले ले तो संभाल नहीं सकता, तो शेयरिंग करके ही इसका काम चलेगा। तो कार्ब-, कार्बन ने ओवरकम किया इस प्रॉब्लम को by sharing its valence electron. इसने जो बाहर के जो चार इलेक्ट्रॉन हैं उनकी शेयरिंग करके कि जब तुम्हें ज़रूरत है तुम ले लो, जब मुझे ज़रूरत है तुम अपने मुझे दे दो, तो शेयरिंग करके बना है COVALENT Bond. कार्बन ने ओवरकम किया इस प्रॉब्लम को by sharing its valence electron with other atoms of carbon और with atoms of other element, मतलब कार्बन के दूसरे एटम के साथ भी शेयरिंग कर सकता है और किसी दूसरे के साथ भी शेयरिंग कर सकता है, मतलब प्रॉपर लेना और देना ये नहीं करेगा, ये करेगा sharing. The shared electron belong to the outermost shell, जो बाहर की सेल है वैलेंस इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल है उसी में शेयरिंग होगी, जिससे कि नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन ये ले लेगा। नोबल गैस का मतलब वो कंप्लीट होती है इसकी सेल, बाहर दो इलेक्ट्रॉन होंगे या आठ होंगे, आठ आठ अट्ठारह इस तरह से होगा। The simplest molecule formed in this manner is that of hydrogen. Hydrogen का एटॉमिक नंबर वन है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन तो बाहर के सेल में इसमें एक इलेक्ट्रॉन तो पहली सेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा, बट स्टेबल होने के लिए पहले सेल में चाहिए दो electron. So it require one more electron to fill the K shell. K shell में पहली सेल में दो इलेक्ट्रॉन चाहिए सेट मतलब उसे स्टेबल होने के लिए। So two hydrogen atom share करते हैं एक दूसरे का इलेक्ट्रॉन और form a molecule of hydrogen H two.
This allow each hydrogen atom to attain the electronic configuration. दो हाइड्रोजन मिल के बना लेते हैं एच टू, जिससे वो दोनों ही स्टेबल हो जाते हैं, नोबल गैस का कॉन्फ़िगरेशन मिल जाता है कि दोनों शेयरिंग करते हैं एक इलेक्ट्रॉन, दोनों के खाते में वो दो इलेक्ट्रॉन फिर हो गए। दस ये है हाइड्रोजन के एक एटम है, तो दोनों ने शेयरिंग कर ली तो दोनों के पीछे बन गया covalent bond. The shared pair of electron is said to constitute a single covalent, ji single electron की शेयरिंग है, दोनों के सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन, मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन में शेयरिंग की है तो एक COVALENT Bond बना बिटवीन टू हाइड्रोजन एटम। ऐसा ही जैसे क्लोरीन है, इसका एटॉमिक नंबर है सेवनटीन, तो पहले में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, दूसरी सेल में आठ, तो दो आठ दस, तो तीसरी सेल के लिए बचे सात इलेक्ट्रॉन, तो ये भी शेयरिंग करते हैं, तो एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेंगे दोनों क्लोरीन ने, तो बना एक COVALENT Bond. जितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी उतने ही बॉन्ड बनेंगे, covalent bond. In case of oxygen we see the formation of double bond between the two oxygen atom. Oxygen का सिक्स इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट सेल में, इसका एटॉमिक नंबर एट है, पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, दूसरे में बचे छः इलेक्ट्रॉन, तो इसे पूरा करने के लिए चाहिए दो और इलेक्ट्रॉन, क्योंकि बाहर वाले सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, दो हो या आठ हो, तो इसकी जो बाहर वाली सेल है उसमें छः इलेक्ट्रॉन है, तो इसे पूरा करने के लिए चाहिए दो और। The two electron, जैसे दो ऑक्सीजन मिल गई है तो दोनों ऑक्सीजन को बाहर के सेल में दो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दोनों ने आपस में कर लिया उसकी शेयरिंग और बनाया क्या COVALENT Bond. शेयरिंग से बन रहे हैं covalent bond. The two electrons contributed by each oxygen, दोनों ने मिलके दो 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 इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करी तो बने कितने, दो covalent bond. This is said to constitute a double bond between two atom, तो दो बॉन्ड है, डबल बॉन्ड हो गया। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात है, तो पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, बचेंगे बाहर वाले सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट सेल, तो इसे पूरा ऑक्टेट मतलब आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए बाहर वाले सेल में, तो तीन की शेयरिंग करेगा क्योंकि तीन की जगह बा-, बाकी रहे। देखो जो बाहर वाली सेल है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन है उसे पूरा उससे आठ होना चाहिए, ठीक। आठ होने के लिए अगर इसके बाहर वाले सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन है, क्यों, क्योंकि पहले में दो, फिर जितने बचे वो आ गए, बचे पाँच, क्योंकि सात ही टोटल है, तो पाँच में आठ करने के लिए तीन और लाने पड़ेंगे, तो तीन से एट पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, तो तीन इसमें बनेंगे इनके COVALENT Bond. नाइट्रोजन का एन टू, तो दोनों का एक जैसा ही है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन दोनों ने मिलकर बनाए, इसमें तीन COVALENT Bond बने क्योंकि इन्होंने तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की, क्योंकि इन्हें तीन इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत थी, क्यों, क्योंकि बाहर के सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन थे, करने हैं आठ।
Next methane C H four carbon की जो एटॉमिक नंबर छः है, पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में बचे चार, तो इसने चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन बाहर वाले सेल में है, इसे चार और चाहिए तब होगा आठ, तो इसने चार हाइड्रोजन के साथ कुछ COVALENT Bond बनाए, तो बनाए मीथेन। तो मीथेन वाइडली यूज होता है क्या फ्यूल में, कहाँ है ये मेन कंपोनेंट है बायोगैस एंड सीएनजी का। सीएनजी फुल फॉर्म है car compressed natural gas. Carbon एक टेट्रावेलेंट है because it has four valence electron. Valence electron मतलब बाहर वाले सेल में जो इलेक्ट्रॉन है वो हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, तो चार हाइड्रोजन ने मिलकर इसके साथ शेयरिंग कर ली। Bond which are formed by the sharing of electron pair between two atoms, मतलब शेयरिंग से जो पेयर बन रही है वो है COVALENT Bond. तो जो बॉन्ड बन रहे हैं which are form by the sharing of an electron pair between two atoms are known as covalent bond. Covalently bonded molecule are seen to have strong bond. Covalent bond strong bond है within the molecule, but इनके बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स है वो काफ़ी वीक है। This give rise to the low melting point होगा boiling point of this compound. Low boil इनके बीच में जो आयनिक जो कंपाउंड उनके उनका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इनसे कहीं ज़्यादा होगा, तो COVALENT Bond वाला low melting point and boiling point होगा। Since the electron are shared between atoms, तो कोई चार्ज पार्टिकल नहीं है बनेगा, ना पॉजिटिव बनेगा ना नेगेटिव बनेगा, क्योंकि कंप्लीट ना तो ले रहे हैं ना दे, दे रहे हैं, ये कर रहे हैं शेयरिंग। तो ये जो COVALENT कंपाउंड बनेंगे ये पूरे कंडक्टर होंगे इलेक्ट्रिसिटी के।